नमस्कार, आप देख रहे हैं Dinman Times, मैं आपके साथ रंधीरा। आज हम मौजूद हैं राजद के पार्टी ऑफिस और हम शराबबंदी पर हुई कल मैथरान बैठक और जेडीयू के द्वारा आयोजित किए जा रहे प्रदेश भर में बड़े स्तर के प्रोग्राम पर बातचीत करेंगे। आइए हम जानते हैं राजद के प्रवक्ता एजाज अहमद जी से कि शराबबंदी पर हुई मुख्यमंत्री की मैथरान बैठक का क्या मायने निकाले जाएं और सर कल जो सात घंटे की बैठक हुई उसमें क्या कुछ नया आपको देख।
देखिए, ये सात घंटे के बैठक में एक ही चीज़ निकल के आया कि माननीय मुख्यमंत्री जी को भी पता चल गया, जबकि पहले से पता था, लेकिन उन्होंने स्वीकार कर लिया कि घर घर शराब की होम डिलीवरी हो रही है। सरकार की नीति तो ठीक है, लेकिन नीयत ठीक नहीं है, और नीयत उसी की ठीक होती है जो व्यवस्था को ठीक ढंग से चलाना जानते हो। चूँकि सिर्फ समीक्षा कर लेने भर से ही शराबबंदी कार्यक्रम सफल नहीं हो सकता, इसके लिए अवेयरनेस कार्यक्रम चलाना होगा। नशा मुक्ति केंद्र कहीं भी पूरे राज्य में नहीं बनाया गया है। जो नशा में लिप्त लोग हैं उनके अवेयरनेस के लिए, उनके लिए कार्यक्रम चलाने के लिए नशा मुक्ति केंद्र का होना आवश्यक है। हम समझते हैं कि सरकार को इस ओर ध्यान देना चाहिए। और जो थानेदार और चौकीदार को जिम्मेवार बताया गया है, मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से पूछना चाहता हूं कि क्या बिहार में जो शराब आ रहा है उसके लिए बिहार के चौकीदार को जिम्मेवार नहीं माना जाए, जो बिहार की पूरी व्यवस्था को देख रहे हैं। जब हरियाणा से शराब आता है, जब पंजाब से शराब आता है, जब उत्तर प्रदेश और झारखंड से आता है, जब पड़ोसी देश नेपाल से आता है, तो उसको रोकने के लिए और उस कार्यक्रम को कहीं ना कहीं व्यवस्थित करने के लिए सरकार के मुखिया को पूरी ध्यान देनी होगी और व्यवस्था पर ध्यान देना होगा। इनका व्यवस्था पूरी तरह से चरमरा गया है। ये लॉ और ऑर्डर की बात करते हैं, इनका लॉ भी नहीं चलता, ऑर्डर तो एकदम नहीं चलता। इन सरकार का इकबाल समाप्त हो गया, जिस कारण आज घर घर तक शराब पहुंच रहा है।
और सुशील मोदी का बयान आया है सर कि राजद आगामी चुनाव लड़कर दिखा दे, शराबबंदी को निरस्त करने की बातें कहती है, मखौल उड़ाने की बात कर।
सुशील मोदी जी सबसे पहले तो ये स्पष्ट करें कि 2005 से 2015 तक जो भारतीय जनता पार्टी और जनता दल यू के नेतृत्व में सरकार चल रही थी, उस समय शराब नीति के प्रोत्साहन को किसने बढ़ावा दिया, किसने महिला और बच्चियों के बीच जाकर के कहने का काम किया कि जो आपको पोशाक पोशाक मिल रही है, जो आपको साइकिल मिल रही है, ये शराब के राजस्व से मिल रहा है। हम चाहते हैं कि बिहार में विकास हो शराब के राजस्व के माध्यम से। तो सुशील मोदी जी अपनी बातों को आप स्पष्ट कीजिए न। आपके कार्यकाल में पंचायत स्तर तक, गांव स्तर तक शराब की दुकानें खुल गई थी। जब महागठबंधन में नीतीश कुमार आए, राष्ट्रीय जनता दल के दबाव, श्री लालू प्रसाद और श्री तेजस्वी प्रसाद यादव जो उस समय उप मुख्यमंत्री थे, उनके दबाव के कारण ही 1 अप्रैल 2016 से शराबबंदी कानून लागू हुआ और तब तक मजबूती के साथ लागू रहा जब तक राष्ट्रीय जनता दल के साथ नीतीश कुमार रहे, महागठबंधन के साथ नीतीश कुमार रहे। लेकिन जैसे ही वो फिर भारतीय जनता पार्टी के साथ गए, शराब नीति अंदर अंदर प्रोत्साहन की नीति में बदल गया। जहां सरकार के स्तर से पहले राजस्व उगाही होती थी, अब पर्सनल स्तर से फंडिंग रिसोर्स का ये जरिया बना लिया गया भारतीय जनता पार्टी और जनता दल यू के द्वारा। ये नीतीश कुमार और सुशील मोदी ने पूरे बिहार को रसातल में पहुंचाने का काम किया है और 16 वर्ष के कार्यकाल का जो ये बेमिसाल बता रहे हैं, हाँ बेमिसाल रहा है, हत्या के मामले में, लूट के मामले में, अत्याचार के मामले में, बलात्कार के मामले में और बिहार को फिसड्डी राज पहुंचाने के मामले में ये सरकार सही मायने में बेमिसाल है। और सबसे बड़ी बात यह है कि मुख्यमंत्री उससे भी बड़े बेमिसाल हैं जो पलटी मार पलटी मार करके अपनी सत्ता को बनाए रखे हुए हैं। ऐसा गुण किसी में नहीं आता है। उनके प्रवक्ता ने ठीक ही कहा है कि भीड़ में वो अकेले दिखते हैं। ये बात सही है कि बिहार के जितने भी राजनीतिक दल के नेता हैं उस सबसे अकेले हैं। वो पलटी मार करके सत्ता में कैसे रहना चाहिए, ये गुण अगर किसी को सीखना है तो नीतीश कुमार से सीख सकते हैं।
तो सुना आपने किस तरीके से एजाज अहमद ने बताया कि जो 16 सालों का कार्यकाल है और 24 नवंबर को जेडीयू मनाने जा रही है, वो पूरी तरीके से फिसड्डी है। और साथ ही साथ इन्होंने यह स्पष्ट कर दिया कि RJD के कार्यकाल में शराबबंदी पूर्ण रूप से सफल रही, लेकिन जब से गठबंधन किया तब से शराबबंदी को कहीं ना कहीं एक तरीके से ढील मिली है। देखना दिलचस्प है कि 24 नवंबर का जो आयोजन है जेडीयू का, वो कितना सफल होता है। फिलहाल Dinman Times को आप सब्सक्राइब करें, आप अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो लाइक करें।